स्रुबंड नमेशमकार फक्तसिक्षन या यूटुप चानल अपला श्ञाया vocal είναι श्वागत् मितरान नू यहता दावी मदे उपयोजित लेखन यहाग नेमा किती गुना चाये है तर ह्या उपयोजित लेखन 24 गुना चाये है है उपयोजित लेखन यावर आधरित प्रश्ण कशे आसता यावर आपन या वीडियो मदे चार्चा करना रहोत तत पुरी माझे अपनास नम्र विनन दी कि माझे पक्त शिक्षन यूटूब चाहिन लाजर सब्सक्राइब केलना सेल तर सब्सक्राइब करा नोटिपकेशन आउन करा मझे माझे नौनोई नूड़ोत माला सहज मिलत जातील तर बगुया मित्राणनों यहत्ता दाविचा मराठी मदे चोवीज गुनांस जे उपयोजित लेखन आयत्ये कसा आए विभाग पाच मदे उपयोजित लेखन विचारल जात प्रश्ण पाच वा अ त्यात नंबर एक आये पत्र लेखन पत्र लेखन सहागुनां साटी आस्ता मित्राणनों यहा मदे यहा मदे दोन पाईकी एक पत्र सोडवाई चास्ता आज दोन पत्र आत्या है अधे टोन पत्र पाईकी एक प्रशुतोंस है त्यान अंतर जर पत्र लेखन आपने लेखन नसल तर त्याला क्यों आपले आपले ला सारऊंज लेखन आए प्रश्ण पहिला इजवाए अपठित उतारा मंजे पुस्ताका बाहर सा उतारा मंतोपा आपन तीन नंबर चा तोज उतारा आए त्या उताराचा एक तृत्यों साराउंश लेखन कराईचा अस्ता अपल्याला द chasing 17-10 तीन 12 ऊळवाट मंजे या चार उजवाट कराईचा आसा नहीं तोर तियाँचा आरथ चार उजवाट मंतोपा आताराईचा या अधार्थ लेखन कराईचा एक तृत्यों blocks सासा ं refers लेखन कराईचा घल्यान ठेविद पुडे प्रश्ण पाच्वा आ दहा गुन सड़ी प्रश्णा है यह चा मदे जाहरात लेखन एक आस्त बातमी लेखन एक आस्त आनि कठा लेखन एक आस्त पाचवाई लेखन कवसेले यहां मदे अगी निबंद लेखन निवन्द लेखना मदे एकुन गुन आठाये येच अमदे आनी बागा येचत काया है तरबागा निवन्द लेखना मदे प्रसंग लेखन लेचासता आपले ला त्यानां तर आत्मकथन एकाद्या वस्तुच जन्रल वस्तुच जास्ती जास्त विचारला जाता वेक्तिच क्यों अगदी नदी, जाड, मोबाईल असक कसले प्रकारच आत्मकथन विचारला जाता आने वाइचारिक लेखन तर या पत्धतीन तीन लेखन प्रकार दिलेले प्रसंग लेखन, आत्मलेखन, वाईतेरिक लेखन वरिल तीन प्रकार पाइकी कोंतिया एकाद्या प्रकार वर आपलालीजर लेखन कराईचसे और ते लेखन मित्राननों 8 गुणा सटी आस्तु viewer दिन प्रतेक्षामदे आपला आप लियाला इथे जय एम है आएत बागा आठ आठ आनी हे दा आठरा आठरां सहा चोविस चोविस मार्काच संपुर्ण उपियोजित लेखन आप लेला या पद्धतिन इथे विच्छारल जात अणि या मद है आप ला सवस्पाईकेचापईकि मार्स मिवशक्ता पुणा नवी नुड़ेव मदे लवकरस बेटुया तो परिंत धन्यवाद